बिहार आज को रंगावाद जिला के हस्पूरा परखंड के सलेमपुर गाउं के पास में एक नहर के पास एक संकिर्न मोड है संकिर्न मोड रहने के कारण वहां नहर पर एक तूटी-फूटी फूल है जिसके कारण गाड़ियां को आवागवन के करम में बराबर उसने हाथसा होती है यह समस्या 20 बरसों से लगतार है कि समस्या यहां जो सडक पर फूल है वहां पर फूल के बहुत हो सकता है तो यह दिकत है हमेशा बहुत कम करेंश्टेट जगह है और बहुत मुडान किखा मूड है साथ उसमें काफी मने हाथसा उसमें बहुत बार मने गाड़ी सब्सक्राइब करने के कारण मोर टूट गया तो फिर तो और यह खतरनाक हो गया इसलिए जब से है वह ऐसे ही है को इसको देखा नहीं ताका नहीं इसको कोई सब्सक्राइब कि इसके लिए लिए लुकलब आप लोग क्या चाहते है को आप लोग परियास कि यहां पर फूल बनना जाए अब लिए अधिक लिए आप लोग नकरी कंप्लेंट किये थे विधायक से सांसद से याग कंप्लेंट किये इसके बार में तो बहुत जब जब गिरा गाले तब परिपा कंप्लेंट कि हम लोग ने कि इसको बनाया जाए जांको बनाया जाये अगर सरकार इसके ध्याने नहीं दे रही है अ कि हम यह चाहते हैं यह नहर जितना जल्दी हो तक में बने औरना किया जाना आगे चलका और भी क्या हो सकता है इस द्रहम को यह आप सकता है सरकार से कि यह लहर जल्ड से जल्ड बननी चाहिए अफसर्स की बात है कि इसी रास्ते से पताधिकारी सी और वीडियो के भी गाड़ी आया जा करता है लेकिन उनका भी ध्यान इस पे नहीं जाता है यह वीडियो देखने वाले तमाम साथियों से आगरा है कि यह वीडियो को देख करके ग्रामिन विकास कर जा लए और अंगावाद का मॉइल नमबर 024337774 पर कॉल कर हमारी मदद कर सकते हैं और इस समस्या का बदलाव में हमें सेयो कर सकते हैं मैं सुरेंदर सरमा समदाइक समदाता और अंगावाद बिहार से